अभी तक हम जो भी इंटरफेरेंस पैटर्न देख रहे थे वो मोनोक्रोमेटिक लाइट के लिए था, उसकी एक पर्टिकुलर वेवलेंथ होती है। अगर हम वाइट लाइट का यूज़ कर लें तो क्या होगा? देखो वाइट लाइट में हर प्रकार की वेवलेंथ होती है। यहाँ से अगर वाइट वेवलेंथ आएगी तो यहाँ पर हर लाइट अपना अपना अलग इंटरफेरेंस पैटर्न बनाने वाली है। ऑलराइट, तो इंटरफेरेंस पैटर्न में सबसे प्रोमिनेंट चीज़ हम क्या देखते हैं कि हमारे पास एक फ्रिंज विड्थ होती है ना, बीटा की वैल्यू होती है lambda D upon small D. अलग अलग लाइट के लिए लेमडा की वैल्यू अलग अलग है, तो बीटा की अलग अलग वैल्यूज़ आएंगी। तो सेंट्रली तो देखो सबका मैक्सिमम आएगा, यहाँ से कोई भी रेड लाइट आए या ब्लू लाइट आए, सेंटर पे तो सभी के लिए पाथ डिफरेंस बराबर होता है ना, ये वाला तो पाथ डिफरेंस की वैल्यू जीरो होती है, तो यहाँ पर हमेशा सेंट्रल मैक्सिमा आएगा। तो यहाँ पे आता है हमारे पास मैक्सिमा फॉर ऑल, ठीक। उसके बाद मुझे बताओ रेड लाइट या फिर ब्लू लाइट, अगर मैं देखूँ फ्रिंज की, हाँ, हमारा जो स्पेक्ट्रम होता है तो वॉयलेट का थिकनेस ज़्यादा होगी फ्रिंज की या फिर रेड की? तो देखो हमारे पास रेड की वेवलेंथ बड़ी होती है, तो रेड की जो फ्रिंज विड्थ है वो ज़्यादा होगी, पर्पल वालों की कम होगी, पर्पल या ब्लू जो भी बोलो। तो रेड के लिए मैं बोल सकता हूँ भाई उसका मैक्सिमा अगर मान लो इस तरीके से है, है ना, इस तरीके से उसका पैटर्न है, तो हमारे पास जो ब्लू आने वाला है उसका पैटर्न थोड़ा पतला होगा। यहाँ से अगर मैं पर्पल लाइट लूँ तो मैक्सिमा तो इसका भी यहाँ पर है और उसकी फ्रिंज विड्थ थोड़ी छोटी है, है ना, इस तरीके से। ये ऐसा भी हो सकता है इवेंचुअली। देखो यहाँ पर मैं क्या देखता हूँ, जब इसका मिनिमा है तब इसका मैक्सिमा है, तो इस तरीके की चीज़ें भी हो सकती हैं। यहाँ पर तो डेफिनेटली सारी की सारी लाइट्स का मैक्सिमा है, तो यहाँ पे मुझे वाइट मैक्सिमा देखने को मिलता है ना, दिस विल बी वाइट. फिर उसके बाद कुछ जगह आएंगी, जैसे यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे मुझे रेड का मैक्सिमा है, ब्लू का लो है, तो यहाँ पे मुझे रेड मैक्सिमा देखने को मिलेगा, करेक्ट। फिर हो सकता है कोई सी जगह आ जाए, जैसे यहाँ पर, यहाँ पर मुझे वॉयलेट मैक्सिमा देखने को मिलता है, मैक्सिमा। इस तरीके से अलग अलग जगह अलग अलग मैक्सिमा देखने को मिलते हैं। सवाल कुछ भी पूछा जा सकता है, ये पूछा जाएगा भाई जहाँ पे राइट का मैक्सिमा था वहाँ ब्लू वाले का मिनिमा था, तो बताओ हमारे पास डी बाई डी की एक वैल्यू दे दी जाएगी और आपसे अलग अलग कैलकुलेशन कराई जाएगी। फॉर्मूला हमें यही याद रखना है और कुछ नहीं करना है। अगर हम YDSE के सेटअप को किसी लिक्विड में इमर्स कर दें, उसको डुबो दें, तो ऐसे केस में किस तरीके से फ्रिंज विड्थ पे क्या चेंज होएगा, ये सब चीज़ें हमें देखनी होती है। देखो हमारे पास जो फ्रिंज विड्थ होती है बीटा, उसकी वैल्यू कितनी होती है, lambda capital D upon D.
अगर मैंने YDSE के सेटअप को एज इट इज़ लिक्विड में डुबो दिया तो हमारे पास डी की वैल्यू चेंज नहीं होगी, स्मॉल डी की वैल्यू चेंज नहीं होगी, वेवलेंथ की वैल्यू चेंज हो जाएगी। देखो जब भी हम इमर्स करेंगे उसको, है ना, किसी चीज़ में डाल देंगे तो जो भी लेमडा था वो चेंज होकर के लेमडा अपॉन म्यू हो जाएगा। ऐसा होने से हमारे पास जो फ्रिंज विड्थ की वैल्यू है वो भी जो एयर में थी उससे छोटी हो जाएगी। तो हमारे पास जो भी पैटर्न था ना इस तरीके से वो अब श्रिंक हो जाएगा, इस तरीके की चीज़ हमें दिखाई देने वाली है। खैर अगर मुझे बीटा की वैल्यू पता चल गई तो फिर मेरे को फर्स्ट मैक्सिमा कितनी दूर है, सेकंड मैक्सिमा कितनी दूर है, इस तरह की सारी की सारी कैलकुलेशंस मैं कर सकता हूँ। तो हमें बस इतना ही समझना होता है कि वेवलेंथ चेंज होने से बीटा की वैल्यू चेंज होती है। अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे तो आपको एकदम एब्सोल्यूट क्लैरिटी आ जाएगी। In Young's double slit experiment, a fringe width is found to be 0.4 millimeter. If whole apparatus is immersed in the water of refractive index 4 by 3 without disturbing the geometrical arrangement, the new fringe width will be. Straightforward formula based सवाल आ गया है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। सॉल्व करते हैं। देखो हमारे पास बीटा की वैल्यू होती है lambda capital D upon small D, और लैम्डा चेंज होकर के हो जाने वाला है हमारा लैम्डा अपॉन म्यू, है ना, तो लैम्डा डैश की वैल्यू चेंज हो जाएगी। सिमिलरली बीटा बन जाएगा हमारा बीटा अपॉन म्यू, तो हमारे पास जो बीटा डैश की वैल्यू आने वाली है वो हो जाने वाली है, ओरिजिनली बीटा कितना था point four millimetre divided by four by three, और ये बन जाता है हमारे पास पॉइंट थ्री मिलीमीटर ए बन जाता है हमारा करेक्ट आंसर। अब ये देखो ये तो बहुत ही सिंपल था। सवाल आपसे क्या किया जाएगा कि इसी को वेरिएशन किस तरीके से पूछा जा सकता है कि बताओ सेंट्रल मैक्सिमा में कितना शिफ्ट आएगा। तो देखो सेंट्रल मैक्सिमा में कोई भी शिफ्ट हमें देखने को नहीं मिलेगा। ये हमारा YDSE का सेटअप है इस तरीके से। सेंट्रल मैक्सिमा मान लो इनिशियली हमारा इस तरीके से पैटर्न था, है ना, ये, तो इसमें बीटा कौन सी विड्थ होती है, बीटा होती है दिस विड्थ इज बीटा, या फिर आप इसको भी बीटा बोल सकते हो, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। अब जब मैंने इसको डुबो दिया है तो बीटा की वैल्यू कम हो गई है, तो बीटा की वैल्यू कम हो गई तो हमारे पास इस तरीके से मैं बोल सकता हूँ मेरे पास ऐसा कुछ आने वाला है। तो अब मेरे पास ये वाली जो वैल्यू हो जाएगी इसको मैं बोल सकता हूँ this will be beta dash, या फिर अगर हम मैक्सिमा टू मैक्सिमा को ही कंपेयर करना चाहते हैं तो अब मैं इसको बोल दूंगा भाई This becomes beta dash. सवाल पूछा जाएगा सेंट्रल मैक्सिमा की पोजीशन में कोई चेंज हुआ है क्या? नहीं हुआ, सेंट्रल मैक्सिमा वही था। फर्स्ट मैक्सिमा की पोजीशन में कितना चेंज हो गया? पहले जो बीटा था बाद में बीटा डैश है, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो फर्स्ट मैक्सिमा में पोजीशन में चेंज है। थर्ड मैक्सिमा की पोजीशन में कितना चेंज हो जाएगा? जितना ये चेंज है इसी का तीन गुना चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। हमें बस क्या ध्यान रखना है, जब भी सबमर्ज करते हैं बीटा की वैल्यू चेंज हो जाती है। YDSE में अगर हम एक ग्लास की स्लैब को इंसर्ट करते हैं तो किस तरीके से चीज़ें चेंज हो जाती हैं, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो जिस वक्त हमारे पास यहाँ पे ग्लास स्लैब नहीं थी तब क्या हुआ होगा, यहाँ से लाइट ऐसे आती है, यहाँ से लाइट ऐसे आती है, दोनों ने सेम पाथ चला है तो दोनों में कोई पाथ डिफरेंस नहीं होता, यहाँ पे हमारे पास सेंट्रल मैक्सिमा आ जाता है। लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे स्लैब डाल दूंगा तब यहाँ पे कुछ हो जाता है कि देखो यहाँ से जो लाइट आ रही थी उसको तो कोई फर्क नहीं पड़ा, वो तो एज it is आ रही थी। यहाँ से आने वाली लाइट के साथ में कुछ प्रॉब्लम हो जाएगी। प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, देखो हमारे पास एयर में लाइट इस तरीके से ट्रैवल करती है, है ना, दिस इज एयर या फिर वैक्यूम आप इसको बोल सकते हो, ये सी यू यू एम. फिर हमने यहाँ पर स्लैब रख दी, तो स्लैब में क्या होता है, वेवलेंथ छोटी हो जाती है। वेवलेंथ छोटी हो जाती है तो वो इस तरीके से कुछ ट्रैवल करती है कि उसकी इफेक्टिवली ऑप्टिकल पाथ लंबा हो जाता है। जो पॉइंट यहाँ पर इस तरीके से था उसी पॉइंट को आप देखो ये इसके बराबर है। बेसिकली आप इसको ऐसे समझो, ये जो वेव थी वही कंप्रेस होकर के इसमें फंसी हुई है। तो ये वाली लेंथ इसको हम बोलते हैं equivalent optical path, this is equivalent optical path. इसकी वैल्यू कितनी होती है? इसकी वैल्यू होती है म्यू टाइम्स टी, है ना, अगर ये थिकनेस हमारे पास टी है तो। अब आपको इसको फील करने की ज़रूरत है कि हमारे पास एक जो लाइट आई थी ऊपर से उसने तो डिस्टेंस चला है टी, है ना, यहाँ पर इसने टी चला होगा, इस लाइट ने भी टी चला होगा, लेकिन ऑप्टिकल पाथ उसका म्यू टाइम्स टी आ गया, तो उसके कारण हमारे पास कुछ पाथ डिफरेंस आ जाएगा। तो उसको हम लिखते हैं ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस। इसने चला है म्यू टाइम्स टी, इसने चला है टी, दोनों का जो डिफरेंस है वो कितना है, उसकी वैल्यू हो जाएगी this will be equal to mu T minus T which is equal to mu minus one times. इतना पाथ एक्स्ट्रा चला है, कौन से वाले ने चला हुआ है, ज़रा फील करने की कोशिश करो। इस वाले ने, नीचे वाले ने ज़्यादा चला है। तो अब एक बात बताओ, नीचे वाले ने एक्स्ट्रा पाथ चल लिया, ये अभी भी उतनी गई है, है ना, इसने कुछ एक्स्ट्रा पाथ चल लिया, तो अब डेफिनेटली यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमा नहीं बनेगा। सेंट्रल मैक्सिमा कहाँ बनता है, जहाँ पर दोनों ने सेम अमाउंट ऑफ पाथ चला हो।
दोनों ने सेम अमाउंट ऑफ पाथ चलाओ, ऐसी पोजीशन अब या तो ऊपर आ सकती है नीचे आ सकती है, बताओ कहाँ पर आएगी। तो उसके लिए हमें यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में ये चीज़ दिख जाती है कि वो चीज़ नीचे कहीं आने वाली है। तो ये कोई पॉइंट होगा जहाँ पर इस वाली लाइट रे ने ऑप्टिकल, ये जो आ, हमारी यहाँ पे स्लैब आ गई है उसके कारण एक्स्ट्रा पाथ चल लिया है, और इस वाली ने ये ज्योमेट्री के कारण कुछ इस तरीके से एक्स्ट्रा पाथ चल लिया होगा। इस तरीके से हम देखते हैं कि अगर दोनों के पाथ बराबर हो गए, जो डिफरेंस है, तो फिर यहाँ पर सेंट्रल मैक्सिमम हमें देखने को मिलेगा। इस पर्टिकुलर केस में मैं बोल सकता हूँ यहाँ से इधर और इधर, यहाँ पे थोड़ा सा रिफ्रैक्शन वगैरह होगा, यहाँ पे आएगा हमारे पास central maxima, this is central maxima, ठीक, ओके। तो इसकी कैलकुलेशन आप किस तरीके से कर सकते हो, मान लो ये वाला डिस्टेंस है y, तो यहाँ पर हमें एक चीज़ चेक करनी है कि अगर मैं यहाँ पर देखूँ इसने कितना एक्स्ट्रा पाथ चला है, तो यहाँ पे लिखेंगे फॉर सेंट्रल मैक्सिमा, दोनों ने जो एक्स्ट्रा पाथ चला है वो बराबर कर दो। इस स्लैब वाली ने कितना एक्स्ट्रा पाथ चल लिया है वो है mu minus one times T should be equal to, इसने कितना एक्स्ट्रा पाथ चल लिया, इसने जो एक्स्ट्रा पाथ चला है वो कौन सा वाला होता है, ये वाला, है ना, उसकी वैल्यू आती है d इंटू साइन थीटा, जिसको आप लिख सकते हो d साइन थीटा, उसको आप अप्रॉक्सीमेटली लिख दोगे d tan theta, और tan theta की वैल्यू कितनी होती है वाई अपॉन डी, तो उसको आप लिख दोगे d थीटा, या फिर उसी को आप लिख सकते हो d y upon capital D. इससे आपको सेंट्रल मैक्सिमा के लिए y की वैल्यू मिल जाएगी। अच्छा, सवाल इस तरीके से पूछा जा सकता है, यहाँ से किसी भी y डिस्टेंस पे अगर मुझे बताना है कि आ, कितना वहाँ पर मैक्सिमा है मिनिमा है, तो उसको आप किस तरीके से चेक कर सकते हो। तो एक काम करते हैं, इसको मैं why not लिख देता हूँ, this is why not. और अगर मैं यहाँ से किसी भी जनरल y की बात करूँ तो उस y पर हमारे पास पाथ डिफरेंस हमें लिखना आना चाहिए, ठीक है। उस जगह पे मैं पाथ डिफरेंस कैसे लिखूंगा, मान लो यहाँ से एक लाइट रे ऐसे गई और ये वाली लाइट रे यहाँ से कुछ इस तरीके से गई, तो इस केस में मैं देखता हूँ कि नीचे वाली रे ने ही दोनों एक्स्ट्रा पाथ चले हैं, ऑप्टिकल पाथ भी इसने एक्स्ट्रा कर लिया, ज्योमेट्रिकली भी इसने कुछ एक्स्ट्रा पाथ चला है, है ना, तो दोनों उसको ऐड कर देंगे। एट एनी वाई हम लिख सकते हैं डेल्टा एक्स की जो वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, इसने नीचे वाली लाइट ने एक्स्ट्रा चला है उसकी वैल्यू आ जाती है mu minus one times T plus उसकी दूसरी वैल्यू आ जाती है डी टाइम्स थीटा, तो वो हो जाता है D Y upon capital D. और इसकी वैल्यू अगर हमारे पास एन लैम्डा के बराबर आ गई तो मैक्सिमा आ जाएगा, N sorry odd multiple of lambda by two आ जाएगी तो आप मिनिमा निकाल सकते हो। तो इस तरीके से आपको कैलकुलेशंस करनी होती है। अब इसका जनरलाइज फॉर्मूला बनाने की कोशिश मत करना, क्यों मत करना, क्योंकि स्लैब अभी यहाँ पे नीचे लगी है, अगर स्लैब को ऊपर लगा दें तो फिर यहाँ पे प्लस या माइनस का झोल हो जाएगा, उसकी वजह से आपके आंसर्स गलत आ सकते हैं। इसलिए हमेशा आप इसको ऐसे सोचने की कोशिश करना, भाई यहाँ से मैं ऊपर की तरफ जा रहा हूँ तो ये वाली लाइट रे तो सीधी आ गई, ये वाली लाइट रे को देखो तो इसने ज्योमेट्रिकली भी इतना पाथ एक्स्ट्रा चला है, ऑप्टिकली भी इतना पाथ इसने एक्स्ट्रा चला है, तो ये हमारे पास नेट पाथ डिफरेंस आ गया। अब इसके साथ आपको जो भी करना है उसे आप बता सकते हो, भाई ये अगर इसकी वैल्यू थ्री लैम्डा के बराबर आ जाती है तो यहाँ से ये लैम्डा, दूसरा लैम्डा, तीसरा लैम्डा, यानी दिस विल बी हमारा first, second, third, third bright fringe, ये इस तरीके से कहलाएगा। अब इसमें बहुत सारे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल देखते हैं। हमारे पास ये इस तरीके का YDSE का सेटअप है और इसमें हमने यहाँ पर इस तरीके से एक स्लैब को ऐड कर दिया और फिर क्वेश्चन में बोला जाएगा कि हमने स्लैब तो ऐड कर दिया लेकिन यहाँ पे हमें सेंट्रल मैक्सिमा पहले भी दिख रहा था, यहाँ पे अभी भी हमें मैक्सिमा दिखाई दे रहा है। तो हमें बताना रहेगा या तो इसकी थिकनेस पूछ ली जाएगी या फिर इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू पूछ ली जाएगी, बताओ ऐसा कैसे होगा। तो यहाँ पे हमें ये समझना है, यहाँ पर अगर मुझे अब भी मैक्सिमा मिला है, पहली बात तो डेफिनेटली वो सेंट्रल मैक्सिमा नहीं है, ऐसे केस में सेंट्रल मैक्सिमा कहीं नीचे शिफ्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसने ऑप्टिकल पाथ एक्स्ट्रा ट्रैवल किया है, तो इसको ज्योमेट्रिकल पाथ हम एक्स्ट्रा ट्रैवल कराएंगे तो सेंट्रल मैक्सिमा तो नीचे आ जाएगा। इसका मतलब या तो ये फर्स्ट मैक्सिमा होगा या सेकंड मैक्सिमा होगा या थर्ड मैक्सिमा होगा या एंथ मैक्सिमा होगा, कोई ना कोई मैक्सिमा की ही वैल्यू वहाँ पर आएगी, राइट। तो सबसे पहले तो रेस बनाओ, यहाँ से ये इस तरीके से गई होगी, दूसरी इस तरीके से गई होगी, दिस विल बी अपना सेंट्रल मैक्सिमा। तो यहाँ पर अगर मैं इंटेंसिटी का ग्राफ बनाऊंगा तो कुछ इस तरीके से वो हो सकता है। ये हो सकता है फर्स्ट मैक्सिमा आ जाए, है ना, इस तरह की चीज़ हो सकती है, सेकंड मैक्सिमा हो सकता है। ऑल राइट, तो मुझे यहाँ पर क्या चीज़ समझनी है, देखो यहाँ पे किस तरीके के सवाल आएंगे। हमारे पास जो एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस है, है ना, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पर एक्स्ट्रा पाथ डिफरेंस कितना हो जाएगा। अगर इस पॉइंट पर पाथ डिफरेंस की बात करूं, एट ओ पाथ डिफरेंस, अगर मैं ओ की बात करूं, this is point O, O पे अगर मैं बात करूं पाथ डिफरेंस की, तो देखो ये तो जितना आया है ये भी इतना है, ज्योमेट्रिकल पाथ दोनों का सेम है, इसने ऑप्टिकल पाथ यहाँ पर एक्स्ट्रा चल लिया है, तो उसकी वैल्यू आ जाएगी delta x is equal to mu minus one times T. T यहाँ पर थिकनेस ऑफ द स्लैब होती है, इस तरीके से टी। अब इसकी वैल्यू एन लैम्डा के बराबर होगी। यहाँ से देखो अगर मुझे थिकनेस की कुछ वैल्यू दी हुई है कि भाई इस ग्लास स्लैब की थिकनेस वन सेंटीमीटर थी, तो उससे मुझे पता चलेगा म्यू की एक मिनिमम वैल्यू आएगी। मिनिमम वैल्यू कैसे पता चलेगी? क्योंकि एन की वैल्यू वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, उससे ज़ीरो नहीं हो सकती। ज़ीरो होती तो यहाँ पे सेंट्रल मैक्सिमा ही आ जाता। ऐसे केस में आप देखोगे म्यू की वैल्यू भी वन आ जाती है, क्योंकि फिर इधर भी ज़ीरो होना पड़ेगा। तो आपसे म्यू की मिनिमम वैल्यू पूछी जा सकती है, या और भी इस क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट से कोई भी वेरिएशन बनाया जा सकते हैं। हमें बस ये समझना है, देखो भाई जहाँ स्लैब होती है वहाँ पर एक्स्ट्रा ऑप्टिकल पाथ आ जाता है, दैट्स इट। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक्चुअली एक छोटा सा पार्ट है एक बहुत ही प्यारे से कोर्स JEE Month का, और उसमें हमने चालीस दिनों में पूरी की पूरी फिजिक्स को, ऑल द कॉन्सेप्ट्स और बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस, बहुत सारे प्रीवियस क्वेश्चन, सब कुछ कवर कर लिया है कलरफुल ग्राफिक्स के साथ में। ऐसा कोर्स आपको कहीं भी नहीं मिलेगा और ये फुल सिलेबस कोर्स है, आप इसमें देख सकते हो हमने सारे टॉपिक्स को कवर किया हुआ है, तो अच्छे से आपका रिविजन हो जाएगा। आ जाओ यहाँ पर और link is in the description. By the way आप Colourful Notes की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, एब्सोल्युटली फ्री है। वो वहीं पे जाना आपको कोर्स पेज पे, वहाँ पे होगा एक button download free PDF, I think first button ही है, और वहाँ से आप सारी की सारी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, उनको प्रिंट करवा लो, लास्ट मिनट में रिवीजन हो जाएगा। साथ में Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब कर लेना। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक I wish you all the best.